नमस्कार, biography and real life story इस चैनल में आपका स्वागत है। कुछ समय पहले हमने तीन कलाकार की जानकारी आपको दी थी। वे कलाकार थे केदारनाथ सैगल, हरबंस दर्शन अरोरा और मूलचंद। इन तीन वीडियो में हमने आपसे गुजारिश की थी कि अगर किसी के पास इन कलाकार को लेकर कोई भी जानकारी हो तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। हमारे इस विनंती पर कुछ दर्शकों ने जानकारियां मुहैया करवाई हैं। सबसे पहले सभी दर्शकों को हम धन्यवाद करना चाहेंगे क्योंकि हमारा काम आपको पसंद आ रहा है। तो चलिए सबसे पहले मूलचंद जी के वीडियो पर आए कुछ कमेंट्स पर गौर करते हैं। श्री निर्मल बंधु जी ने बहुत उपयुक्त जानकारी दी है। मूलचंद जी मेरे एक दोस्त के लिए काम करते थे। जब उनके पास फिल्में नहीं होती थी तब वे पार्ट टाइम सेल्स का जॉब करते थे। श्री बिपिन आहूजा जी ने बड़े कमाल की जानकारी दी है। इनके जरिए हमें मूलचंद जी का सरनेम का पता चला है। श्री मूलचंद कपूर जी बिल्डिंग नंबर उनतीस चेंबूर कैंप में हमारे पड़ोसी हुआ करते थे। उन्हें दो बेटी और दो बेटे हैं। मूलचंद जी के वजह से हमें भी बाल कलाकार के रूप में फिल्मों में काम करने का मौका मिला। तब सेंट एंथनी स्कूल के प्रत्येक छात्र को चालीस रुपए मिलते थे। हमेशा खुश मिजाज रहने वाले मूलचंद जी अच्छा खाना भी बनाते थे। श्री मूलचंद जी की पोती मोनिका जी ने भी हमें कमेंट बॉक्स में सहयोग दिया है। उन्होंने इस बात की पुष्टि की है कि मूलचंद जी की एक बेटी और बड़ा बेटा अमृत कपूर अब इस दुनिया में नहीं है। वे मूलचंद के छोटे बेटे नरेश जी की बेटी हैं। अपने दादाजी के बारे में मोनिका जी ये भी बताती हैं कि मूलचंद जी बंटवारे के बाद भारत आए थे। यहाँ आकर उन्होंने कड़ा संघर्ष किया और फिल्म जगत में नाम कमाया। वे ये भी बताती हैं कि मूलचंद जी जब घर में होते थे तब लुंगी और टी शर्ट पहना करते थे। सिर्फ मूलचंद जी ही नहीं बल्कि पूरा कपूर परिवार खाने का शौकीन है। हरबंस दर्शन एम अरोरा जी के वीडियो पर आए कमेंट्स पर नजर डालते हैं। ट्रैवल टाइम प्लीज नाम से एक यूजर चैनल है। इस कमेंट में वे बताते हैं, दर्शन जी मुंबई के सांता क्रूज में रहते थे। हमारे एरिया में वे अपने पालतू कुत्ते को लेकर टहलने आते थे, पर पिछले कुछ साल से मैं उन्हें नहीं देख रहा। डेका डायमंड टूल्स नाम से एक यूजर चैनल है। इस कमेंट में वे बताते हैं, वकोला सांता क्रूज में सब्जी खरीदते देखा था तो मैं यकीन नहीं कर पाया कि बेशुमार जुबली हिट फिल्मों का अंश जिसे मेरे अलावा कोई पहचान नहीं पाया। श्री सतीश कुमार जी ने बताया कि वे अमृतसर से थे।
केदारनाथ जी के वीडियो पर आए कुछ कमेंट्स इस प्रकार हैं। श्री परवेज ए के खान बताते हैं, मैं जब छोटा था तब केदारनाथ जी को चेंबूर बस स्टॉप पर देखा करता था। उन्नीस सौ सतानवे के साल में दर्शन जी फ़िल्म मेजर साहब पर काम कर रहे थे। तब वे बहुत बूढ़े हो चुके थे। एक क्रू मेंबर ने उन्हें रास्ता पार करने में मदद की और वे बस स्टॉप के यहाँ रुक गए। इसके बाद मैंने उन्हें दोबारा कभी नहीं देखा। श्री नितिन डरवी बताते हैं, 1990 के साल में एसएल स्टूडियो में मेरी उनसे मुलाकात हुई थी। वे हमेशा बस से यात्रा करते थे। श्री अरुण विरमानी बताते हैं, दर्शन और केदारनाथ सैगल, इन दोनों का फिल्मी जीवन एक सा था। ये बात मुझे खुद केदारनाथ सैगल जी ने बताई है। उन्नीस सौ नवासी के साल में मैं दिल्ली से मुंबई यात्रा कर रहा था। मुझे लगता है कि दर्शन जी जम्मू के रहने वाले थे। श्रीमती डॉली डिसोजा बताती हैं, चेंबूर में हर सुबह मेरी मुलाकात उनसे बस में होती थी। श्री विवान बताते हैं, उनकी बड़ी बेटी मेरी दोस्त है। सैगल साहब बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। उनका परिवार साधारण जीवन शैली से जीता है और बॉलीवुड से दूर रहता है। श्री हेमंत मेहता बताते हैं, 2007 में ये मेरे साथ वाले रेल कंपार्टमेंट में सफ़र कर रहे थे। वो जामनगर होकर आ रहे थे और मैं जूनागढ़ से सवार था। रेलवे की लिस्ट में वी के शर्मा नाम दर्ज था।